हेलो गाईज, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग, कैसे ही आप सब आसा करते हैं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, आप सभी को जाएगे रोपने अपने घरों में स्वस्त होंगे तो यहां पर देखी क्या Amazon से मैंने कुछ order किया था, तो रिसीव हुआ है, तो मैंने सुचा कि चलो ये एक दिन quarantine में रहा है, उसके बाद अभी भी मैं चीजो को quarantine करती ही हूँ, तो उसके बाद फिर मैंने इसको open किया है, तो मैं सुचा कि चलो आप लोग के सामने इसको open किया कुछ अगर मंगवाना चाहते हैं, तो एक बाद वीडियो देखते तो अच्छा लगता है कि हाँ, उसने मंगवाया तो सायद अच्छा होगा, इसको कुछ होता है ना, तो इस बाद थोरा सा मैंने सुचा कि चलो आप लोग के सामने इसको open करती हूँ, दिखाती हूँ, तो अभी तो देखें, देखने से तो काफी अच्छा है, डॉर्मेट है, तो मुझे काफी अच्छा लगा, चार है ये, लेकिन अब देखिए, यूज करने का बाद कैसा रहता है, ये तो फिर आप लोग के साथ में सेयर करूंगी कि कैसा निकला ये, तो ये चार है, और त्री स इसमें का कलर साहर ये ही था, काफी टाइम होगी, और किये हुए, मुझे याद नहीं है अच्छे से, तो कैसा निकलता आप लोग के साथ में जरूर्ड सेयर करूंगी, तो आप लोग की बताएगा कैसा है, देखने से तो काफी अच्छा लगता है, और उसके बाद ये इतना स्वीट कॉर्ण है, तो मतलब बताने सकती है, इतना अच्छा लगता है, और फिर मैंने लास्ट में फिर एक एक कड़की ही पकाया था, क्योंकि दो नहीं हो पा रहा था, एक दो रखती थी तो गिर जाता था, और ये नाइट का किलिफ है, मैं अब डीनर की तयारी कर क्या बनाओंगी, चलिए, आप लोग में साथ बने रहे हैं वीडियो में तो पता चलेगा, तो मैंने बंदा गुभी निकाल लिया और हरी मिर्च निकाल दी हूँ, और सबजी भी आता है, तो सबसे पहले मैं पानी में नमक डाल करके उसको अच्छे से वास करती हूँ, उस बनाना होता था, तब उसको मैं अच्छे से वास करती थी, और देखिए दर गोभी काटा है, मैंने गोभी का किलिप नहीं दिखा पाई आप लोगों को, तो गोभी और बंदा गोभी मैंने लिया है, बनारियो मंचूरियन, और इसमें मैंने मैदा डाल दिया है, थोड़ा स नमक डाल दोंगी, और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लोगी, तो आज की मतलब अभी कुरोना काल में काफी बढ़ गया है काम जैसे कि अब सबजी ही आया, जितना आया, आलू सहीत मैं दोती हूं, और सब को दो करके फिर मैं उसको अच्छे से रख देती हूं, उसका जब निकल जाता है, फिर भी मैं, मेरा कोसिस रहता है, एक दिन बाहर ही रहे, तब मैं आलो तो खेर फ्रीज में नहीं रखती हूं, जो भी हरी सबजिया होती है, तो उसको मैं फ्रीज में स्टोर कर देती हूं, तो यह समझे है, जिस दिन सबजी आता है ना, उस दिन बहुत भी ने, डीयर में डाले हो, बिस नमक डाले है, और मैदाइक हो, और सब।धी होती है, जैसे बंदा को भी है, और इस सब्सक्री合ो भी है, और इसमें थवोड़ा सा मेन, काली मीर्च और जीरे का पाओर या थे बाला है, और उसको में सारे पकोडард को तल लूँंगी होती है तो उसको नीन आ जाती है वो जल्दी सोती है तो मैं वो सोती नहीं है जब उसे नीन आती है तो रोड़ने लगती है तो मैं बोली बिटा आप ऐसा किजिए पकोरी खा लेजिए तो बोली नहीं ममा मुझे पकोरी नहीं खाना है मुझे आप जो बना रहें वो खाना है बोली ठ कि वेटा लेकिन वो सो गए थी वो नहीं खाए थी बिल्कुल भी तो इसी तरीके में सारी पुपोड़ी को सल लोगी और तो तो देखते हैं आप लोगी कि वो तो तो यहां पर देख सकते हैं आप लोग कि मैंने तेल डाल दिया कराही में सेम कराही में उकराही से मैंने रिफाइन वायल निकाल दिया है और उसी में तेल डालने के बाद मैंने मिर्च डाल दिया है और अद्रक डाल दिया है और इसको मैं थोड़ी दिर भून लूगी उसके पिर मैं सब्सक्राइब जैसे कि सोया सॉस टमैटो कैचप और चीली सॉस यह सब डाल दोंगी और कैचप मैं ज्यादा डालती हूँ ऐसे सब लोग डालते ही ज्यादा ही है यह बस एक चमच डालती हूं सोया सॉस और यह देखे फ्रीज में रखा हुआ था इस बज़े से थो निकलने में प्राप्लम हुगी फिर मैंने देखिए चीली साॉस डाल दिया है और टोमेटो सोस डाल दिया है और इसमें मैं जोबी पकोडी बनाया है तो मैं डाल दूंगे और मर्जुन बन करके तयार हो गया है, मेरे पास धनिया नहीं था इस वजह से तो इस बज़े से मैंने इसमें नहीं डाला, डालने से काफी उसका टेस्ट भी अच्छा आता है, देखनें भी अच्छा लगता है और इसमें मैंने थोड़ा सा गरम मसाला डाला था थोड़ा सा आप लोग देखे होंगे बीच में और ये देखिए बन करके बिल्कुल तयार हो गया है कैसा लग रहा है आप लोग भी जरूर रहता आईएगा और शली आप लोग भी खा लेजिए मिलते हैं कर दो आप लोग भी जरूर रहता है आप लोग भी जरूर रहता हैं हूं सु खैट गैस तो ये देखें नेक्स डेका के लिवेओर आपर्णूण का और मैं यहां लैंच बनारी याशी की की आ सब मुझे लॉके की सबची चाब way बहुत ज्यादा पसंदी है आज मैं आलो नहीं डालती थी और सब्ची इससे ही अच्छे लॉकी की अपाप के लची की में बहुत अच्छा लगताथ ल का लोकी में आलू डाल करके बोलते हैं बनाई है और सच भी बहुत अच्छा लगता है मैं भी बहुत अच्छा सब्सक्राइब आज कल जब भी लोकी का सब्जी बनाती हूं तो आलू डाल करके बनाती हूं और यहां देखे दोनों बाबो को मैं पपाया काट करके दे रही हू तो लॉकी के सबजी बहुत अच्छा, चाबल साथ, मुजे तो बहुत अच्छा लगता है लॉकी हो गया, तोड़ी हो गया, यह सब बहुत अच्छा लगता है, तो छलिए पापी द आप लोग भी खा लीजिए, पाबु दोनों को दे देती हो, और इसमें देखी मैंने काले काला नमक डाल करके काफी चाल लगता है खाने में और यहां पर देखे जो क्लिप है वो मैं ऐसी मैं बैठी हुई थी बाहर और तो मैंने देखा कि एक मोड आया है तो मैं उसका वीडियो जूम करके जबकि ली हूँ फिर भी काफी दूरी पे था वह बहुत दूर था थोड़ शूट किया था लेकिन आप लोग से बाते बिलकुल नहीं की और आज बीडियो मेरे रेगुलर नहीं हो बात रह रहा है तो उसके लिए शॉरी मैं कोशिष करूंगी कि अधिनव रहूं और अभी साम के बज रहे हैं तो यह मेरे वीडियो जो है कल से स्टार्ट है मैंने बी तो मैंने सचा चलो आप लोग से face to face बाते कर लेती हूं कल से बिल्कुल नहीं मिली आप लोगों से तो और इस वीडियो का end भी करना है मुझे क्योंकि लंबा बस दस बारा मिनट का वीडियो जाता है तो सही रहता है ज्यादा हो जाता है इडिटिंग करने भी problem होती है तो और एक चीज़ा और काईस मैं सोच रही हूं कि कुछ जो comments होते हैं यह जो मुझे अच्छे लगते हैं comments जो अच्छे होते हैं वो मैं comments पढ़ना चाहरे हूं कि comments सबका पढ़ूं क्योंकि जो अच्छे comments होते हैं वो अब तो आप लोग comments करते हैं उसको मैं वीडियो में पढ़ूंगी और इसको थोरा ignore किजिएगा यह घाव हो गया face में क्विपल निकल आया तो तो मैं सोच रही हूं कि सारे जो भी वीडियो में comments आते हैं अच्छे comments जो रहेंगे उसको मैं read करूंगी तो यह मैं सोच रहेंगे इस वीडियो मे करूंगी क्योंकि यह video अलेडी काफी लंबा हो गया है तो मैं next video में कोशिस करूंगी कि पढ़ूं ऐसे तो ज्यादा comments नहीं आते हैं भी मेरे वीडियो पर तो जितना आता है उतना मैं कोशिस करूंगी पढ़ने का और एक दिन ही तो हो जाएगा 2-4 comments ही तो होते हैं किसी कि में थोड़ा जादा होते हैं तो इतना तो होई जाएगा तो आप लोग बताईगा कैसा idea है comments पढ़ने का मुझे तो ऐसा मैंने सोचा कि चलो उसको पढ़ूंगी तो चलिए तो चलिए इस वीडियो का इहीं बैंड करते हैं और मिलते हैं आप लोग से एक नए वीडियो की साथ तबते के लिए बाई बाई